गुद मॉनिंग एंड जैन्स ट्रेंट वेलकम दो संभी मिश्कुल सुल्तानपूर ओल्लाइन क्लासिज विल बी स्टार्टिंग एंडिया एंडिया इंडिया जैसे कि हम अपनी पिछली वीडियो में रीड कर चुगें थ्री फॉर्म्स ऑफ एंडियु एंडियु थ्री फॉ प्रेसिदेंशन एंड प्रेसिदेंशियल एंड पर्लेमेनि ती थिया हमारी अडिया में पर्लेमेनि एंडियो को अड्यों ग्या इंडिया Cau defilteray और अॉर्टारिज क्रजुम्स ऑफॉर्टासिधियो सब्क्राइट स्थॉर्लाइब कर चया प्रडेम्स एंड क्या टोप् बिटिश जब शाशन था तो हमारे यहां कैसा सिस्टम था पार्लिमेंटरी, बिटिश कोस्टिशन के अकॉर्डिंग हमने पार्लिमेंटरी सिस्टम को एडप्ट किया था, इसके काफी बैलेंस फिट्स पी थे, बिकाज जो लीडर्स होते थे, भो पाब्लिक के रिपर्जनरी होते है थे, वो हम उन्हें चूस करते थे, जिससे हमारे यहाँ पे डिसीजन ले सकते थे, भोही फुल एक्षिटिव को कर्ते थे. नाव वाई पार्लिमेंटरी फॉर्म, परल्लेमेंटी फ़र्म को हमने क्यों अड़ाप किया इंडियन कॉंस्टिशन वांटे टू इंशोर दैट दा गॉर्मेंट वुड बी सेंसिटिव तो पॉब्लिक एक्सपेशन और वुड बी रिस्पॉंसिबल एन अकाउंटेबल इंडियन कॉंस्टिशन में जो हमारे कॉंस्टिशन के मेंबर थे वो चाहते थे जो इंडियन गॉर्मेंट बने वो लोगों के प्रती सेंसिटिव हो उनकी एक्सपेशन को पूरा करे उनकी जो एक्सपेशन है उनको कंप्रीट करे और रिस्पॉंसिबल हो because we are representative होंगे हम में से ही हम उन्हें चूज करेंगे हम में से होंगे हम उन्हें लाइक करेंगे उन्हें ही चूज करेंगे तो कहीं न कहीं वो लोगों के लिए sensitive होंगे now the president's executive puts much emphasis on the presidential as a chief executive as source of all executive power और जो presidential form होती है उसमें क्या होता है उसमें जितनी सारी power है वो सब president के पास होती है और कहीं न कहीं वो उसका misuse भी कर सकता है there is always the danger of personality cuts in the presidential action और कहीं न कहीं ये लोगों के जैसे में होता है लोगों के लिए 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 because वो misuse कर सकता है अपनी power को कहीं न कहीं अपनी power दिखा कर कि कुछ ऐसे laws या कुछ ऐसे policies बना सकता है जो लोगों के लिए harmful हो एक्सिटिव विल बी answerable to and controlled by the legislature और people representative जो parliamentary executive है वो लोगों के legislative और people के लिए कहीं न कहीं answerable होती है अगर कोई वो ऐसा वर्क करती है जो लोगों के लिए harmful है जो against में है तो उसको कहीं न कहीं उत्तर देना पड़ता है legislature को, publics को और पूरी तरह से जो control है किसके हाथ में रहता है कहीं न कहीं legislature के hand में रहता है यह parliamentary form of system क्या है president who is the formal head of the state of India and the prime minister and the council of minister which run the government at the national level हमारी इंडिया में क्या है, हमारी जो constitution है उसके according सारी power किसके पास है, president के बात है but in reality, reality में क्या है, reality में जो सारी power किसके hand में होती है PM के, president only nam mahtar का head है, शाशक है और सारी power किसके hand में है, prime minister और councils of minister, cabinets के hand में होती है जो government करते है, national level पे At the state level, the executive comprises on the government and the chief minister and the councils of minister Like this, same इसी तरह है, state level पे जो executive की सारी power है, जो head होता है वो governor होता है, लेकिन real power किसके hand में होती है, chief minister and councils of minister Now, thank you student, in next video, we discuss about president power in executive Thank you, thank you very much, Chahin